कम से कम वो तो आरक्षन को schedule line में करना चाहिए था। उस पे भी कोई चर्चा नहीं करते हैं लोग। पूरे भारत सरकार में जितनी पक्की नौकरिया, सरकारी नौकरिया मिली हूँगी। हम चालेंज करते हैं केंदर सरकार को कि हमारे 17 महीने में उससे जाधा अगर भारत सरकार ने नौकरी दिये तो बताओं। दो चीज़े देख दी है, 17 साल बनाम 17 महीने और दूसरा केंदर सरकार के 10 साल में बिहार के ले क्या किया। लालु जी जब केदर मंद्धी तर कई कार खाने रेलवे के यहां दिये, नबे हजार करोर का मुनाफ़ा दिया, वो चाहे तो पांसो पार भी बात करें, हजार भी करें, भाई उनका मुह है, उनकी बात है, अधबुद है, बहाई, सरकार बदलते ही, भाजपा जैसे आगई सर लिखा हुआ है देखें लोकतंत्र का जो सबसे बड़ा महापर्व जो है उसकी शुरुवात हो गई है और हम लोग बहुत ही कॉंफिडेंट है पूरी तयारी हम लोगों की हो चुकी है और हम पहले भी कहे थे कि बिहार जो है इस बार चौकाने वाला रिजल्ट देगा हाला कि बहुत सारे टीवी चैनलों ने अपना सर्वे किया है उनका काम है उनका प्रोफेशन है लेकिन चौकाने वाला शर्द इसलिए हम कह रहे हैं कि जो अंडर करेंट जो है लोगों में खावसपर पर बिहार के लोगों पाई है दो चीज़े देख रही है 17 साल बनाम 17 महीने और दूसरा केंड्र सरकार के 10 साल में बिहार के लिए क्या कि बिहार को ऊ Taylor को कोई भी काम जो है BJP की सरकार ने Nडि की सरकार ने कोई काम ने किया जिसका criticism मानने मुख मंत्रिजी ए उनके अन्य मंत्रियों नों भी किया और हम लोगों का तो पुराना जो मांग रहा जो हम लोगों ने आरक्षन बरहाया था महागरबंधन के लोगों ने जो 75% की जो सीमा की थी भाई उसको schedule 9 में करने का वो भी कोई काम नहीं किया अब भाजपा में जाती ही मुख्यमंत्री जी कुछ बोल नहीं पा रहे हैं हाला कि अभिवाबक हैं हम उनकी मजबूरियों को समझ रहे हैं कि कॉंप्रमाइज करना पड़ता है लेकिन जो काम हम लोगों ने किया जिसकी मांग हम लोगों ने किया जिसका समर्थन सब लोगों ने दिया कम से कम वो तो आरक्षन को schedule 9 में करना चाहिए था उस पे भी कोई को चrü्ट्चा नहीं करते ये लोग कि ना पंदरालाक रुपे आंए क्या हुआ नहीं हुआ इसके बारे में भी कोई चर्चा ने वह पूरे भारत सरकार में जितन Regular नोक्रिया सरकारी नोक्रीय होंगी हम चालेंज करते हैं केंद्र सरकार को कि हमारे सथना महीने में उससे ज come अगर भारत सरकार ने नौकली दिये तो बताओ तो असली मुद्दा ना महंगाई कम हुई ना किसानों की समस्या को इन्हों ने दूर किया और खास तोर पे बिहार को आगे बरहाने के लिए क्योंकि यह सबका मानना है पिछले राज बिहार के अलावा भी और भी पिछले राज है अगर बिहार जैसे राज जी अगर आगे यह बढ़ाने में सयोग नहीं करेंगे तो भारत कैसे आगे बढ़ेगा दूसरी बात 40 में से 49 सीटे इनको मिला पिछले बार यह 49 सांसदों ने अपने अपने लोग सबाद छेत्रों में कौन सा ऐसा काम कर दिया कौन सा ऐसा कारखाना केंदर सरकान ने यहां लगवाया हम लोग सत्रा महिने थे तो 50,000 करोर का M.E.U. निवेश जो है इन्वेस्टमेंट उसका हम लोगों ने करवाया था जो यहां इन्वेस्टर मीट हु होता था उसको कम किया गरीबों के लिए गरीब रत निकाला बिहार के लिए स्पेशल स्टेशन होल्ट से ले करके कई ट्रेने दी तो यह काम तो बताना पड़ेगा ना कि भाई काम पे ना वोट मिलेगा 400 की बात कर रहे हैं वह चाहें तो 500 पार भी बात करें हजार भी करें हैं एक गहिंञा लेकिन हम तो भैई जो हकीकत है जो सचाई है जो जनता की बात थे उसी को हम कहेंगे तो बिहार जो है हम लोग पूरी तरीके से confident है बिहार जो है देश को दिशा दिखाया है हमेशा इस बार भी मुख्यमंत्री जी चले गए हो लेकिन बिहार की जनता वहीं खड़ी है भाजपा करो आज बंबे में है राहूल गांदी जी ने खुद फोन करके निमंत्रन दिया था तो आज हम लोग जा रहे हैं बताओ 17 महीने में कोई पेपर लिख हुआ था गया और इसी को कहते हैं असल माफिया राज सरकार बदलते ही भाजपा जैसे आगी सरकार में एडमिड कार्ड के पीछे आंसर लिखा हुआ है देश में ऐसा कहीं नहीं हुआ यह अदबुद कुछ लोग माफिया राज खतम करने की बात करते हैं लेकिन हाकिकात में हो क्या रहा है यह बिहार में सतर दिनों के अंदर द का जहां राज रहां वहां पेपर लिख यूपी में पेपर लिख मंद्य प्रदेश से लेकर के हर जगा अब बिहार में तो आज गजबे हो गया एडमिट काड लेके लोग जाते हैं उसके पीछे ही उत्तर है तो हम तो चाहेंगे कि इस बहात को आप लोग भी समक्ष जो है कने का का जब